हमको समझ में नहीं आता है कि लोग ये जो dream है सपना, passion, profession ये सब चीज को इतना obviously कैसे ले लेते हैं जैसे कि हर किसी के पास सपना होना, passion होना, profession होना ये obvious सी बात है, ये अच्छी बात है क्यों? क्यों? क्यों ऐसा है? तो आज तॉड़ने का reason कुछ बहुत खास नहीं है actually खास है क्योंकि इस हफता Saturday को पांच किलोमेटर के रण पांच किलोमेटर के रण चारिटी रण में पाटिसिपेट कर रहा है ऐसे competition नहीं है लेकिन फिर भी दौड़े हुए बहुत दिन हो गया बहुत समय हो गया इसलिए सोचेगी थोड़ा वापस अपना आस्टा है मालूम नहीं पांच किलोमेटर हमसे हो पाएगा कि नहीं अभी तीन किलोमेटर में भी यह दिख रहा है घर निकलने से पहले हम सूचेगी दौड़ने जा रहे हैं इसलिए अपना चाबी लेके नहीं जाएंगे आज के एपिसोड का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसत है और वो है इस सवाल का जवाब देना पिछले पचीज साल से यह सवाल हमको परिशान करते आ रहा है प्रोफेशन वर्सेस हाबी हाबी जब हम लोग हाबी के बारे में बात करते हैं तो हाबी में हम लोग को कोई दिकत नहीं होता है सब को मजा आता है हाबी में जैसे क्रिकेट हो गया या फिर मेरे लिए रनिंग मेरे लिए रनिंग एक होबी है तो यह सब चीज को हम अतना सीरियसली नहीं लेते हैं जब मन करता है तब करते हैं तो वी आल लाइक होबी यहां कोई दिकत नहीं है सब बढ़ी हैं सब मस्त हैं दिकत कहा होता है दिकत यहां होता है प्रोफेशन में क्योंकि जो सपना के बारे में हम लोग बात करते हैं वो यहां एक्जिस्ट करता है क्योंकि जब हम लोग सपना के बारे में बात करते हैं तो हम लोग बात ये करते हैं कि आगे करना क्या चाहा रहा हैं यही सवाल है बच्पन में हमको याद हैं करीब 7 साल के थे 6-7 साल के थे शायद हम और मेरी मा ने मुझसे पहली बार ये question पूछा कि तुम बड़े हो के क्या बनना चाहते हो बेटा तो उस टाइम मालूम नहीं मेरे दिमाग में ये कहां से ये आया ये चीज लेकिन हम बोले हम ठेला वाला बनना चाहते हैं लेकिन उसके कुछ साल बाद मेरी मा ने फिर से पूछा मेरी मा या मालूम नहीं कहीं से किसी किसी ने तो उस टाएम मेरा सपना था रिक्षा वाला मालूने क्यूं उसके कुछ साल बात ठोड़ा और कमेंट डाइप का सपना था साइनटेस्ट बढना चाहते हैं और उसके कुछ साल बात से हम सूछ कशमा है छोड़ दिये मतलब इतना मेरा सपना जो है ये बदलते आ रहा था बदलते आ रहा था कि जब लोग हमसे अब पूछ रहे थे तो उसके बाद से हमको समझ में नहीं रहा था जवाब क्या दिया जाए कैसा जवाब देना चाहिए हमको उस टाइम से मेरा दिमाग जो है परिशानी होने लगा कि हमको क्या करना चाहिए आखिर हम क्या करें अपने फ्यूचर में तो उसके बाद हमको क्या सोच में आया कि आखिर यह सपना होना जरूरी है क्या किसी एक चीज में पैशनेट होना किसी चीज को लेकर प्रोफेशन मान या कोई सपना, एस्पिरेशन और आखिर क्यों यह मेरा नया सवाल हो गया और पहले ही अगर कंक्लूजन बताते हैं मेरे लिए इस सवाल का जवाब no है तो आज हम आपसे life का 3 facts of life के बारे में आप लोग के साथ share करना चाहते हैं जो कि हमको इस सवाल का जवाब देने में मदद किया यह almost हम अपना secret आपसे share कर रहे हैं अपने life का secret आपसे जिन्दगी में ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो आपको करना हो क्योंकि आपको करना हो समझ रहे हैं जिन्दगी में ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो आपको करना है क्योंकि आपको करना है everything in life is a choice जिन्दगी का हर एक चीज कोई भी चीज एक, हर एक चीज, मतलब एकदम हर एक चीज आपके choice पर है मेरे चेज़ा है मेरा चैज़ा तो आप कह सकते हैं तो हम पैदा हुए हैं ये मेरा चॉइस नहीं है और हम पैदा हुए इंडिया में और इंडिया में पैदा होके अभी हम जो लाइब जी रहे हैं ये मेरा चॉइस नहीं था और जो कॉले जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं जिसमें के हमको एक भी इंट्रेस्ट नहीं है, उस चीज़ को ले कर रहे हैं, अपना जिंदगी जी रहा हैं, ये मेरा चोईस नहीं है, आप पूछ सकते हैं, कोई बात नहीं, आप पूछ सकते हैं, बहुत अच्छा क्वेस्चन है, आपके जिंदगी में भले ही जो कुछ करेंगे वह आपका चॉइस है चार्ली भाई बोलना असान है यार समझते नहीं हो तुम नहीं समझ पाऊगे इत वह चा आप सही हैं के वह समंझ wedding is कि la고 Samra कैना क्या चाहिए है आप खाना क्यों ख़ाता है और इसके बारे में थोड़ा सूच के देखें एक बार आपका लाइफ चेंज जाएगा सेकंड पॉइंट पे जाते हैं सेकंड पॉइंट अच्छं में आपके जाते हैं अच्छं में दोर्ग जाएगा आप अगर चाहें तो हर किसी भी चीज में आप कंपलेंट ढून सकते हैं तो हम जिन्दगी को इस तरह से देखते हैं दो चोईस है और दो चोईस में आपको चूज करना है पहला आपको आपके सामने कोई थपड मार रहा है दूसरा आपको आपके पीछे से सर्प कुछ पर फनला और यह दो चीज कफस ग्या और यह कि पहला चीज जो आपको थपड़ मार रहा है और कहां से किधर कम रने वाला है आपको एक्सपेक्टेशन के बारे में और अगर आप चाहें और आपके पास अगर इतना अबिलीटी है तो थपड मारते टाइम या तो आप इसका हाथ पगड़ सकते हैं या फिर आप डॉज कर सकते हैं कुछ कर सकते हैं लेकिन जब आपको पीछे से कोई मारता है मालूम ने आपको कभी एक्सपीरियंस हुआ कि नहीं असेमली टाइम मे मतलब बच्पन में जब हमसे बड़े हो कि क्या बनना चाते हों तो इस सवाल का जवाब देने में हमको मुश्किल इसलिए नहीं लगता था कि हमको किसी चीज में इंट्रेस्ट नहीं है लेकिन हमको मुश्किल इसलिए लगता था क्योंकि हमको बहुत जादा चीज में आप हम खुद से question करना शुरू कि हम क्या हम जो मेरे साथ problem था कि हम बहुत सारा चीज करना चाहते हैं तो क्या असली में हम सब चीज हर चीज को करने के शौक के कारण ही हम नहीं चूज कर पा रहे हैं या क्या हम हर चीज में सिर्फ असानी ढूणने का कोशिश कर रहे हैं क्रिकेट खिलना हमको पसंद है लेकिन professional cricket player बढ़ने के लिए डेली practice करना हमको पसंद नहीं हमको गाना गाना पसंद है लेकिन डेली वोकल ट्रेनिंग करके सिंगर बनना पसंद नहीं है हमको सक्सेस पसंद है लेकिन डेली रोज सुबह जल्दी उठके हाड़ वर करना पसंद नहीं है तो मतलब मेरे दिमाग में ऐसा बहुत सारा चीज है बहुत सारा इंट्रेस्ट है जो कि हम करना चाहतें इंट्रेस्ट है लेकिन सिर्फ हम मजा ही ढून रहे हैं तो एक चीज कर रहे हैं और उसमें किसी मुसीबत से हमको फेस करना पड़ गया तो उसके बाद फिर नहीं अब नहीं मेरे जिन्दगी में बहुत इंपोर्टन्ट था आप जिन्दगी में कुछ भी कर सकते हैं लेकिन हर चीज नहीं कर सकते आप पानी पीते वक्त नहीं बोल सकते हैं है कर तो यह प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है मतलब हर चीज को करना practically impossible है पॉसिबल बात नहीं है impossible है तो ऑलंता यही शिस्टम है यू कैन डवेह इनिफिंग है आप कोई भी चीजब सकते हैं लेकिन प्रयूट सब्सक्राव में आ Creo चीज़ सीखने के बाद मेरा जिंदेकी बदल जाता है यह चीज़ सीखने केबाद Singh मेरा जिंदेगी एक नमीह mism completely different अ random completely क्या बता है मतलब यह ऐसा freedom ठाए है ऐसा freedom मिला कि लगा कि याइड हम समझ गये अब अपने क्या करना चाहते हैं क्या करना चाहिए मतलब क्या करना चाहते हैं नहीं भी समझ आइक्शली सच बता है तो क्या करना चाहते हैं अभी एकदम सही से नहीं मालूम है लेकिन क्या करना चाहिए इस चीज़ के बारे में हमको समझ में आ गया आप लोग से एक चीज शेयर करना भूल गया थे होफुली आपको और पढ़ियां आडियो मिल रहा होगा तो यही कारण है मेरा यूट्यूब करने का और म्यूजिक में करियर बनाने का कोशिश करने का और यह प्रोफेशनल म्यूजिशन बनने का पहला स्टेप एक सवाल जो मेरे जिंदगी में हमको बहुत परिशान करते आ रहा था वो यह है कि मान लीजिए कोई चीज को चूज करके किसी चीज में कमिट करके हम आगे बढ़ रहे हैं और हमको 5 साल-10 साल के बाद मालूम चला कि हमको यह चीज पसंद नहीं है तो क्या किया जाएं और हमको इस एनलेजी से काफी मदद मिला है कि मान लीजे एपल ट्री है एपल ट्री को भी फ्रूट को लाने तक बहुत सामय लगता है करीब 7 से 9 साल क्वेस्टन यह है अपने जिंदगी से अगर कंपेर करते हैं तो 7-8 साल तक हम महनत किये बहुत महनत किये और हम fruit bear किये और हम कुछ result लाएं लेकिन हमको पसंद नहीं आया मालूम चला कि यह मेरे लिए नहीं है हम कुछ और करना चाहते हैं यह एपल ट्री जो है सेव जब खिलता है तो सेव के खिलने के बाद सेव खिलके खतम नहीं होता है यह save जो है इसको utilize करके appy fizz भी बनता है Apple Pi भी बनता है और Apple Apple computers भी बनता है और Apple का एक से एक इसके बद पहुँछ सारा चीज आप expand कर सकते हैं और यही चीज सीभने के बाद हमको किसी चीज को choose करना और उसमें commit करना पहले इतना अब हमको तो रेस खतम हो गया काफी काफी बढ़ियां था काफी थकान भी था बीच में हार मानने का बहुत मन किया लेकिन फिर भी कंप्लीट कर गया और और माफ किजे इस बार का एपिसोड हमको थोड़ा लेट अपलोड करना पड़ा क्योंकि हम को बीच पीच में काम बहुत जादा पड़ गया था तो इसलिए हम टाइम पर खतम नहीं कर पाए हम से तो माफ किजे लेकिन अगले हफता कुछ स्पेशल लाने का कोशिश करेंगे और आज भी कहाने सुनने के लिए पहुत-पहुत धन्यवाद आप लोग से अगले हफता मिलेंगे बाइए झाले हम से भी करेंगे हाँ